हिमाचल प्रदेश विधान सभा चुनाओं में काफी कम वक्त बचा है ऐसे में बीजेपी की नया पार लगाने के लिए पीम मोदी खुद ज्यादा से ज्यादा जनरता के बीच पहुँच रहे हैं दो दिनों के हिमाचल दोरे पर पहुँचे प्रदान मंतिर नरेंदर मोदी ने आज कांगड़ा में जनसभा को संभोधित किया जहां उन्होंने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि हिमाचल में कांग्रेस कहीं नहीं दीख रही है इस पार्टी ने तो पहले ही मैदान छोड़ रखा है मैं दिल्ली में भी पीम ने वर्ड बैंक की इस और बिजनस रिपोर्ट 2017 को लेकर विरोधियों पर निशान असाधा जनसभा को संबोधित करते हुए पीम मूदी ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी के सोच सड़ी हुई है और आने वाली पीडियों में भी वही सोच आगे जाने वाली है कॉंग्रेस को जब तक सजा नहीं दी जाए वह तब तक सुधरने वाली नहीं है पि-म मोधी ने कहा कि कॉंग्रिस पार्टी में दीमक लगी हुई है जिसे ज़ड़ो तक स्ताफ किये बिना हिमाचल का विकास असंभव है मोदी ने कहा कि हिमाचल को बिमारियों से दूर करने के लिए कॉंग्रेस रूपी दीमक को हिमाचल की जड़ों से निकाल कर फेकना होगा और इसके लिए जनता को आगे आना होगा कॉंग्रेस पर वार करते हुए पीम मोदी ने कहा कि अगर ये पार्टी सूचती है कि मोदी के पुतले फूखने से मोदी डर जाएगा तो कॉंग्रेस गलत फहमी में है मोदी प्रश्चाचार के खिलाफ रडाई लड़ता रहीगा इतना ही नहीं पीम मूदी ने कहा कि जंता के साथ अन्याय करने वालों को जंता भस्म कर देती है और यही माचल के चुनाव में दिख रहा है कॉंग्रिस ने यही माचल में हार मान ली है वही माच्टो जाने से पहले दिल्ली में भी PM मूदी ने अर्थ्यवस्था को लेकर सरकार को खेडने वालों को जवाब दिया था इंडिया बिजनस रिफॉर्म कारिकरम में Ease of Doing Business पर World Bank की रिपोर्ट का जिक्र करते हुए PM मूदी ने कहा था कि यह है वक्त खुशी और जश्न मनाने का है क्योंकि इससे लोगों के जीवन में सुकमता आईगी इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत में बिजनस करना पहले से आसान हो गया है पहले भारत की रैंक 130 थी जो अब टॉप 100 वे पाइदान पर है इस लिस्ट पर सवाल उठाने वालों पर हमला बोलते हुए मोदी ने कहा कि पहने की सरकारों ने कुछ नहीं किया और जो कर रहा है उसे करने नहीं देना चाहते मोदी ने कहा कि अगर ये सुधार पहले के वक्त में किये होते तो देश और ज्यादा आगे बढ़ता मोदी ने जिस्ट का जिक्र करते हुए कहा कि वर्ड बैंक की रिपोर्ट में जिस्ट जैसे बदलाफ को इस साल नहीं जोडा गया है अगले साल जब इसे जोडा जाएगा तो रैंक और सुधरेगी पियमोदी ने कहा कि भारत बहुत बड़ा देश है और ऐसे में जिस्ट में जो कमिया है उनको वक्त वक्त पर देखा जाएगा और ठीक किया जाएगा डिबे लाइफ की रिपोर्ट